पालपा को रामपुर मा रहेको ताल फोखरा पोखरा को फेवा ताल को जलको मेटाउनेत का रुपमा लीएंचा। दुईदसक अगाडी सम्मा सान पोखरिग में शिमित तालफोखरा छेत्र विस्तार गरी काच्की को फ्यवा ताल को सरूप्र सैली मा पुरभाधा निर्मान गरी है संगई एती बेला यहां परेटक को उल्यक की ब्रिदी हुना थाली को सा तालफोखरा लाई लुम्बिनी प्रदेश सरकारले एक साय परेटक की गंतावे इस्ताल का रुपमा गोशना गरी पछी इहां परेटक को चहल फल अजज बड़ेको हो राष्टिय गोवराब का आयजना कालिगंड की करीडोर समेथ दाहीने परेको एस्ताल मा पालफा सही छेमे की जिल्ला हरू रुपन देही स्यांगजा तनहू पूर्वी नौल पराशी लगायत का जिल्ला बाट अबलकन को लागी परेटक हरू पुगने गरे काशन तालफो राष्टिय गोवराब का इस्ताने नगर सरकारले तालफो ख़रा को परेटक प्रवरादनका लागी समय समय मा डूंगा दोड परतियोगीता संचलान गर दिया कोशा। कोरानाका कारण तीन वर्षा थला परेको परेटन बेवसाये पचेलो समये मां सर्वर साधरान लाई खुला गरीये पचे आंतरिक परेटको मुक्के रोजाये मां तालफ घरा परेको बेवस्तापन समीतिका सचीब सुनिल देवकोटा बताऊनु हुचा। का दिन मां हाते मालो गरेरा अगी बढ़ेको खंडा मां पिदेशी परेटको अध्येंड अवलोकन को मुक्षे गंतब्वे ताल पखारा बनने सचीब सापकोटा को भनाई छा। का दिन मां हाते मां हाते मां अग успil कि का दीन झाल झाल